Rajiv Schooling में आप सबका स्वागत है एक नए प्रश्न के साथ। इस प्रश्न में देखते हैं, लिखा हुआ है एक एट थाउजेंड के जी द्रव्यमान का रेल इंजन। क्या है कि एट थाउजेंड द्रव्यमान का एक रेल इंजन है, प्रति टू थाउजेंड के जी द्रव्यमान वाले फाइव डब्बों को सीधी पटरी पर खींचता है। क्या है कि आठ हजार द्रव्यमान का कोई रेल इंजन है, उस रेल इंजन का द्रव्यमान दिया है और दो हज़ार के पांच डब्बे लगे हैं, उसको खींचता है किस पे, पटरी पर खींचता है। रेल इंजन पर चाल रे, यदि इंजन चालीस हजार न्यूटन का बल आरोपित करता है, रेल जो इंजन है उस पर बल लगता है फोर्टी थाउजेंड न्यूटन का बल लगता है, पटरी पर फाइव थाउजेंड न्यूटन का घर्षण बल लगता है। ज्ञात करना है नेट बल और रेल का त्वरण ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है कि नेट बल यानी टोटल बल कितनी हमारी लग रही है इंजन पे, और रेल का त्वरण ज्ञात करना है कि ट्रेन का जो हमारा एसेलरेशन हो रही है वो डब्बों के लिए वो कितना एसेलरेशन ज्ञात होगा, वो फाइंड करना है। अब देखिए इसमें लिखा है, क्या दिया है पहले लिख लेते हैं। यदि इंजन फोर्टी थाउजेंड न्यूटन का बल आरोपित करता है तो इंजन का बल है एफ इक्वल है फोर्टी थाउजेंड न्यूटन का बल लगता है इस पर एफ वन, और फ्रिक्शन बल लग रहा है फाइव थाउजेंड न्यूटन का, एफ टू लिख दिए, फाइव थाउजेंड न्यूटन हो गया। अब देखिए घर्षण बल क्या होता है, यदि कि आपका कोई व्यक्ति है और इसका स्पीड है फिफ्टी नहीं फोर्टी लिख दिए थे, फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटा या फोर्टी किलोमीटर प्रति सेकेंड ही लिख दिए इसका, और इसके बीच का फ्रिक्शन बल जो लगता है ये है अगर फाइव किलोमीटर प्रति सेकेंड, तो नेट बल क्या हो जाएगा। अब देखिए फ्रिक्शन बल क्या करता है कि आपकी गति का विरोध करता है। फ्रिक्शन बल क्या करता है, गति का विरोध करता है। फ्रिक्शन बल कहते किसे हैं, घर्षण की बल किसे कहते हैं। घर्षण बल मीन्स होता है घर्षण। घर्षण को एक तरह को अपनी भाषा में कह सकता कहा जा सकता है रगड़। और जहां पर घर्षण होगा या रगड़ होगा वहां पर काम स्लो होगा। जैसे मान लेते हैं कोई मशीन है, उसमें घर्षण लगने लगी तो मशीन कम काम करेगा। आप साइकिल चलाते हैं, साइकिल के अगर पहिया रगड़ाने लगे, कहीं घर्षण करने लगे, मान लेते हैं पहिया आपका दौड़ रही है और बीच में चलते चलते पहिया में रगड़ आने लगे, जाम चलने लगेगा, जाम चलने लगे तो स्पीड आपका कम हो जाएगा, स्पीड कम मीन्स कि आपका चाल कम हो जाएगी।
उसी तरह अगर घर्षण बल लगता है तो आपके चाल को कम करता है, क्योंकि घर्षण बल कहते ही हैं कि जो गति का विरोध करता है। अगर कोई दो वस्तु आपस में एक दूसरे के संपर्क में आता है, यदि कोई दो वस्तु एक दूसरे के संपर्क में हो तो उनके संपर्क तल के बीच जो बल लगता है उसी बल को घर्षण बल लगते हैं। और घर्षण बल हमेशा गति का विपरीत ही लगता है और घर्षण बल क्या करता है, आपकी गति को कम करता है। तो अब ट्रेन का जो इंजन है उस पर अगर फोर्टी थाउजेंड न्यूटन का बल लग रहा था और घर्षण बल हमारा फाइव थाउजेंड न्यूटन का लग रहा है, तो नेट बल क्या हो जाएगा, नेट बल एफ इक्वल हो जाएगा F one minus F two. F one हमारा दिया है फोर्टी थाउजेंड और माइनस कर देंगे फाइव थाउजेंड। घर्षण बल को कम किया और दिया जाएगा, क्योंकि घर्षण बल कम ही करता है स्पीड को, तो हम घर्षण बल माइनस हो जाएगा। तो हमारा नेट बल एफ क्या हो जाएगा, forty thousand minus five thousand equal thirty five thousand हो जाएगा। क्या है, बल है, बल का एसआई मात्रक हमेशा न्यूटन होता है, चाहे कोई भी बल हो। तो नेट त्वरण बल हमारा कितना आ गया, थर्टी फाइव थाउजेंड न्यूटन आ गया, क्योंकि इंजन के जो बल लगाया जा रहा है इंजन द्वारा उसमें से घर्षण बल हम कम कर देते हैं। इसके बावजूद हमें फाइंड क्या करना है कि त्वरण ज्ञात करना है। त्वरण ज्ञात करने के लिए तो एफ हमें फाइंड करता है, तो पहले हम निकालेंगे, देखिए त्वरण एफ बराबर होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण एसेलरेशन, एसेलरेशन इक्वल हो जाएगा एफ अपन में एम। तो बल तो हमें पता है, त्वरण नहीं पता है, तो द्रव्यमान अगर फाइंड होता जाता है किसी तरह तो त्वरण हमारा निकल जाएगा। अब देखिए द्रव्यमान हमारा मास है, मास कितना दिया है कि यदि एक एट थाउजेंड के जी द्रव्यमान वाले रेल इंजन प्रति टू थाउजेंड के जी द्रव्यमान वाले पांच डब्बों को सीधी पटरी पर खींचता है। माने रेल का या ट्रेन के एक डब्बे का द्रव्यमान दिया है टू के जी, टू के जी है, टू थाउजेंड के जी है, दो हज़ार किलोग्राम है। एक डब्बे का द्रव्यमान दो हज़ार किलोग्राम, तो पांच डब्बों का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, five thousand into two thousand, माने पांच डब्बों का क्या करने होगा, उसमें फाइव का मल्टीपल कर देंगे तो पांच डब्बों का निकल जाएगा, यानी five into two thousand equal कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड क्या आ जाएगा, के जी। क्या है ये हमारा मास निकल गया, द्रव्यमान निकल गया, किसका, रेल के डब्बों का द्रव्यमान हो जाएगा, पांच रेल के फाइव डब्बे का द्रव्यमान हो जाएगा टेन थाउजेंड के जी। और रेल के डब्बे पे या कुल नेट बल हमें जो लगा हुआ है थर्टी फाइव थाउजेंड कितना दिया है, न्यूटन एल लिखा है, मास हो गया। अब त्वरण हम फाइंड कर लेंगे, त्वरण बराबर एफ बराबर एम ए होता है, एफ का वैल्यू रख देंगे थर्टी फाइव थाउजेंड और मास दिया है टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड रख दो, अब एक दो तीन जीरो है, तीन जीरो कैंसिल हो जाएगा, ए इक्वल हो जाएगा थर्टी फाइव अपन में टेन, मीन्स ए इक्वल हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। एसेलरेशन है तो इसका एसआई मात्रक होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, चाहे कोई भी त्वरण हो मंदन हो वो सबका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है, तो मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है। तो हमारा दो आंसर था, ने बल निकालना था तो नेट बल निकाल दिए, हमारा इतना ये आ गया, और त्वरण निकालना था रेल का तो त्वरण निकल गया, ये हो गया। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर रोज आपको एक नई वीडियो प्राप्त हो जाए। Rajiv Schooling से जुड़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।